तो हेलो एवरीवन, आज की वीडियो जो है वो एक स्पेशल दिल्ली यूनिवर्सिटी की कल रात को नोटिफिकेशन एडमिशन चालू हो गई है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आपके तीन पार्ट्स होते हैं, एक होता है हमारा रेगुलर, एक होता है नॉन कॉलेज जो कि लड़कियों के लिए होता है, और एक होता है एसओएल जिसके अंदर कोई भी बच्चा एडमिशन ले सकता है। रेगुलर का अभी नहीं हुआ है एडमिशन स्टार्ट, एनसी वेब का भी अभी चल रहा है, उनका प्रोसेस है, लेकिन एसओएल ने, जो कि मुझे उम्मीद था कि एसओएल दिसंबर में एडमिशन लेके आएगा, लेकिन बहुत जल्दी लेके आया, तो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा कि एडमिशन ले लें। और साथ के साथ कुछ नए कोर्सेज है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लास्ट डेट एडमिशन का क्या है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि कैसे रहेगा। तो आपको सिंपली अगर आपको देखना है तो आपको क्या करना है, सिंपल टाइप करना है एसओएल, और एसओएल के वेब पेज पे ही आपको मिल जाएगा। ये मैं कॉरस्पॉन्डेंस की बात कर रहा हूँ, जैसे ही गूगल करोगे पहले मिल जाएगा दिल्ली यूनिवर्सिटी की साइट, और इसके अंदर आपका यूजी एडमिशन और एमबीए कोर्सेज लॉन्च किया। मैं एमबीए के बारे में कोई बात नहीं करूंगा, सेमेस्टर वन की बात करूंगा मैं। और ये हमारा अलग से ये पार्ट आ गया, लाइब्रेरियन एंड इंफॉर्मेशन साइंस, ये भी न्यू सब्जेक्ट लॉन्च हुआ था। तो आप जाके एडमिशन कैसे लेना है सर, एडमिशन लेने का भी पोर्टल आ चुका है, आप देखेंगे यहाँ पे न्यू कोर्स पे जाएंगे, जैसे आप आपसे सारी चीज़ें पूछ लिया जाएगा और यहाँ पे एडमिशन का आपको सारे ऑप्शंस वगैरह मिल जाएंगे, कंटिन्यू टू वेबसाइट और एडमिशन। आप वहाँ पे जाएंगे पोर्टल पे मिल जाएगा, स्टूडेंट लॉगिन वाले पोर्टल पे, और वहाँ एडमिशन एडमिशन के लिए मैं अलग से प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। आज पहले हम एक बार नोटिफिकेशन देख लेते हैं। सर नोटिफिकेशन में क्या रहा मेन, मोटी मोटी अगर बातें बताऊं तो सर इनका मेन एजेंडा था इस बार हाइप करने का कि हमारे पास कुछ कोर्सेज लॉन्च हुए हैं और कोर्सेज कौन-कौन से हैं, लास्ट डेट कौन सा है, मैं बस वो बता दूं आपको। यहाँ क्लियरली मेंशन किया हुआ है सर, क्या मेंशन किया हुआ है यहाँ पे, क्लियरली क्लियरली बोला हुआ है under graduate degree will be three और फोर ईयर। आप देखेंगे तो थ्री और four year year graduation plan है। ये नेशनल एजुकेशन प्लान न्यू जो लॉन्च हुआ है वो है, पहले तीन सालों का हुआ करता था, अब मेजरली फर्क आ गया, तीन साल का भी है, चार का। ऑनर्स की डिग्री के लिए आपको चार साल का है और प्रोग्राम अभी भी तीन साल का स्टिल है। तो वो चीज़ें आप देखते जाएंगे। और सर क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे कुछ नए कोर्सेज, जितने भी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के कोर्सेज हैं वो सारे बता दिया दिल्ली यूनिवर्सिटी ने, और इस बार बहुत जल्दी, और मुझे लगता है कि इस बार काम ना बहुत अच्छे से होना चाहिए। तो सबसे पहले आपका एक आ गया बैचलर यानी bba, इसे सिंपल हम बोलते हैं bba। नॉर्मली पहले bba के लिए क्या होता था, बच्चे चले जाते थे आईपी यूनिवर्सिटी में, वहां पे तीन से पांच लाख रुपए तक का फीस पे करते थे, तब जाके एडमिशन होता था।
और ये रिक्वायरमेंट था बीबीए करने के बाद आपकी जॉब ओरिएंटेड जॉब प्रोग्राम का चांसेस बहुत बढ़ जाता है। यहाँ पे बैचलर, आप नाम ही देखिए, बैचलर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है रख रखाव, बिजनेस के रख रखाव से सारी बातें आपको बताई जाएंगी। तो बहुत बेटर कोर्स है, मैं कहूँगा। पहले था नहीं तो कुछ कर नहीं सकते थे। आईपी यूनिवर्सिटी में आप चार से पाँच लाख या एमिटी यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो दस लाख रुपए भी खर्च करना पड़ता है, लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी ने लॉन्च किया बहुत नॉमिनल फीस पे। मैं फीस की भी बात करूंगा। सर एक करा है इसने BMS मैनेजमेंट स्टडी, ये भी बिजनेस से रिलेटेड है, जो कि कॉमर्स वाले बच्चों के लिए स्पेशली है, जो कि मैं बता रहा हूँ। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल कॉमर्स वालों का ही बता पाऊंगा, क्योंकि आर्ट्स वालों का जो है वो नीचे दे रखा है ऑल दो प्रोग्राम, लेकिन मैं कॉमर्स को ही पढ़ा रहा हूँ तो मुझे ज़्यादा नॉलेज कॉमर्स का तो बेटर उसके बारे में बता पाऊंगा। इसके बाद आर्ट्स का मैं कह नहीं सकता। एक क्या है हमारा बैचलर ऑफ कॉमर्स और बैचलर ऑफ कॉमर्स ऑनर्स, यानी मैं कॉमर्स की बात करूं तो कॉमर्स वाले बच्चे अब चार, पहले सिर्फ एसओएल के अंदर दो ही था, या भैया BCom करो या BCom honours करो, बात खत्म। लेकिन अब उन्होंने क्या करा, चार चीजें लेके आ गए। आप bba भी कर सकते हो, bms भी कर सकते हो, और BCom और BCom honours तो पहले से था और अब भी है। और अब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे, मैं कहूँगा कुछ बच्चे एडमिशन ले भी रहे होंगे तो कंफ्यूज होंगे क्या ले नहीं ले। इस सभी टॉपिक पे मैं अलग से वीडियो बना के लाऊंगा कि क्या-क्या आपके इसके अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या-क्या इसके अंदर आपको बेनिफिट्स मिलेगा, उसको अलग से मैं बताऊंगा। तो अभी फ़िलहाल आपके दो कोर्सेज लॉन्च हुए हैं और इसके बाद हम आगे चलते हैं। सर ये पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम है, प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करेंगे तो ये आपके काम की चीज़ नहीं है, ये आप ग्रेजुएशन के बाद कर सकते हैं। इसके अंदर एमबीए वगैरह लॉन्च किया हुआ है, जो बच्चे एमबीए करेंगे वो। अब देखिए सेमेस्टर वन के सब्जेक्ट में कुछ बता दूं। सबसे पहला सब्जेक्ट जो है, मुझे एक चीज़ की हैरानी है कि पहले हम ना चार सब्जेक्ट या पांच सब्जेक्ट पढ़ा करते थे सेमेस्टर वन में। अब डीयू ने क्या करा, उस सब्जेक्ट को इंक्रीज कर दिया, यानी अब सात सब्जेक्ट पढ़ने होंगे बच्चों को छह महीने में और सात सब्जेक्ट पढ़ने होंगे दूसरे छह महीने में, यानी एक साल में बच्चों को चौदह सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। आप बारहवीं में सिर्फ पांच सब्जेक्ट पूरे साल में पढ़ के आए हैं, लेकिन अब आपको एक साल में टोटल चौदह सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे और सब में पास होना जरूरी रहेगा, जो कि नई एजुकेशन के अंदर आया, जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है। पहली मैं बात कर लूं सर, ये bba का सिलेबस है सर, और आप देखेंगे ना तो bba के सिलेबस के अंदर आपके कुछ बातें हैं यहाँ पे, इस वीडियो में कंप्लीट मैं इंफॉर्मेशन थोड़ी थोड़ी दूंगा, डिटेल तो नहीं जा सकता। एक कहता है कोर, सर कोर क्या होता है, ये मेन सब्जेक्ट है जो आपको लेना ही लेना है, ठीक है। ऑल आर कंपलसरी, मतलब इसे तो लेना ही है, इसके अंदर ऑप्शन नहीं है सर। आपको यहाँ पे फाइनेंशियल अकाउंटिंग एनालिसिस मिलेगा, अकाउंट्स जो ग्यारहवीं क्लास के अंदर आप अकाउंट्स पढ़ के आए थे या बारहवीं में थोड़ा पढ़ के आए तो वो तो होगा ही होगा आपके पास। इसके बाद माइक्रो इकोनॉमिक्स जो आपने ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ा है वो भी होगा ही होगा।
इसके बाद स्टैटिक्स, जो कि आपने ग्यारहवीं में पढ़ा है स्टैटिक्स, वो भी यहाँ पे होगा ही होगा। ये तो तीन कोर सब्जेक्ट रहेंगे आपके। अब कहते हैं general elective GE, choose any one. देखो तीन तो ये कंपलसरी हो गए, इसमें से कोई एक चूज कर लो, जिसको इसमें इंटरेस्ट है ये कर लेगा, इसमें इंटरेस्ट है ये कर लेगा। कितने सब्जेक्ट हो गए सर? चार। तीन तो ये वाले कंपलसरी, एक ये चार। इसके बाद बोलता है ये कंपलसरी रहेगा ईवीएस, एनवायरमेंटल साइंस का जो होता है हमारा ईवीएस, जो आपने पढ़ा होगा नॉर्मली एनवायरमेंटल को कैसे बचाया जाए, पोल्यूशन फ्री कैसे किया जाए, वो ये भी कंपलसरी। कितने सब्जेक्ट हो गए सर? तीन, चार, पांच। अब कहता है इसमें से भी स्किल, स्किल का मतलब आप कुछ ऐसा टेक्निकल करो जिससे कि आपको जॉब में बेनिफिट मिले, उसे बोलते हैं स्किल। ये है आपका एकेडमिक, ये तो पढ़ना ही पड़ेगा। ये आपको सिखाता है कुछ एक्स्ट्रा जर्नल, मतलब क्या करना चाह रहे हो, ये बता रहा है कि भैया आपको फंडामेंटल चीजें पता होनी चाहिए, ये बता रहा है अपने स्किल को कैसे एनहांस करोगे। तो इसमें से कोई एक सब्जेक्ट चूज कर लो। स्किल के अंदर देखो ऑप्शन मिला है, क्यों ऑप्शन मिला है? आप किसी एक चीज में स्किल अपना परफेक्ट कर सकते हो। उन्होंने कहा फाइनेंस ले लो, या आप कम्युनिकेशन ले लो, या फिर आपका अलग से दे रखा है रंगमंच, मतलब हर तरीके के ऑप्शन मिले हैं आपको। आगे कहता है वैल्यू एडिशन कोर्सेज आपको अलग से दिया गया कि इसके अंदर और ऐड किया है इसमें से, तो देखिए एक दो तीन चार और तीन कंपलसरी, टोटल सात सब्जेक्ट हो गए आपके। एग्जाम मार्च में आएंगे, डेट सेट आ चुका है, मार्च में एग्जाम होना है। नॉट अ इजी टास्क, अभी से पढ़ना चालू करोगे। मैं बाकी चाहे bba का हो चाहे आपका जितने भी सब्जेक्ट है, मैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग एनालिसिस पूरा यूट्यूब पे भी मैं धीरे धीरे वीडियो डालना चालू कर दूंगा, स्टार्ट मैं कर रहा हूं, और हर किसी को मैं एक वीडियो धीरे धीरे करके डिटेल में बनाना भी चालू कर दूंगा। एडमिशन प्रोसेस के लिए भी मैं क्या करूंगा, आपके लिए प्रॉपर वीडियो बना दूंगा जिससे आपको हेल्प मिल पाए। आप फोन से भी एडमिशन कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि आपको साइबर कैफे ही जाना पड़े या आपको लैपटॉप, प्रिंटर, कंप्यूटर की जरूरत हो, आप मोबाइल फोन से भी इजीली एडमिशन कर सकते हो, लेकिन ध्यान से करना है। ये था सर bba का सिलेबस। अब आगे चलोगे तो सर ये bms, bms भी देखो सेम आ गया। ये क्या है हमारा bms। सब्जेक्ट ज्यादा चेंजेस नहीं है, लेकिन हाँ कुछ कुछ चीजें हैं। अब देखो यहाँ पे फंडामेंटल ऑफ मैनेजमेंट आ गया, और इसके बाद स्टैटिक्स पहले भी था, फाइनेंशियल अकाउंटिंग एनालिसिस, बस क्या करा उन्होंने सफलिंग कर दिया ऊपर नीचे। देखोगे तो bba और bms के सिलेबस, आप पूछोगे दोनों में से बेटर कौन सा है, इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो पे चर्चा करूंगा क्योंकि इसमें करूंगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी आपकी। सर जनरल इलेक्टिव, यहाँ फिर से ये सारे सब्जेक्ट आ गए, यानी तीन और ये पांच, ये bms के क्या हैं आपके सब्जेक्ट। इसके अंदर भी मैं इसकी वीडियो डालनी चालू कर दूंगा। अभी सिलेबस रिवील नहीं हुआ है, लेकिन सिलेबस के according final account, branch account, ये सारी चीजें आने वाली हैं, तो उसके ऊपर मैं अभी से डालना चालू कर दूंगा। चलिए सर ये bba का है तो मैं bba के तो ज़्यादा जानकार हूँ नहीं, तो मैं इसके बारे में ज़्यादा बात भी नहीं करूंगा क्योंकि गलत इन्फॉर्मेशन ज़्यादा डेंजरस हो जाएगा फिर।
अब देखिए BCom honours, sir BCom honours में भी सात सब्जेक्ट है। यहाँ पे भी देखिए आगे फाइनेंशियल अकाउंट, सर वहाँ पे था फाइनेंशियल अकाउंट एनालिसिस, दो चैप्टर ऐड हो जाएँगे वहाँ पे रेशियो और कैश फ्लो, और यहाँ पे सिर्फ क्या है फाइनेंशियल अकाउंट, तो कुछ दो चैप्टर यहाँ पे कम होंगे। ये बीकॉम ऑनर्स का है। तो यहाँ पे भी तीन चार पाँच छह सात सब्जेक्ट रहने वाले हैं आपके सिलेबस का। प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करिएगा, ध्यान से पढ़िएगा आप। सर इसके बाद और जानकारी क्या है, बीकॉम प्रोग्राम, सर यहाँ पे भी सात सब्जेक्ट है, अगेन फाइनेंशियल अकाउंटिंग आ गया। तो देखो अकाउंटिंग तो हर किसी में कंपलसरी देख रहे होगे आप, इससे तो बच ही नहीं सकते। फीस स्ट्रक्चर और परसेंटेज देखिए, इसने कहा कि बीबीए, बीआईए कर दिया इन्होंने, बैचलर एडमिनिस्ट्रेशन नाम शॉर्टकट, लेकिन है बीबीए। इसके लिए आपको ट्वेल्थ में कम से कम पैंसठ परसेंट मार्क्स लाना ही लाना पड़ेगा किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और मैथमेटिक्स के अंदर साठ परसेंट होना चाहिए। देखिए क्राइटेरिया कर दिया यहाँ पे, तो यानी जो विदाउट मैथ्स वाला बच्चा है यहाँ पे फंस जाएगा, उस वो ये सब्जेक्ट नहीं कर पाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा उसने क्या करा, काम कर दिया। इसके बाद आगे देखते हैं सर बीएमएस के लिए भी क्या कर दिया उसने, 60 परसेंट मैथ्स में चाहिए और 60 परसेंट ट्वेल्थ क्लास में चाहिए। हो सकता है कोई प्रोविजनिंग चेंज हो जिस तरीके से। बीकॉम के अंदर 55 परसेंट चाहिए और यहाँ पे आपका मैथमेटिक्स अकाउंटिंग सब्जेक्ट के हिसाब से होना चाहिए 55 परसेंट नॉर्मली, यहाँ मैथ्स की कोई जरूरत नहीं है। अभी इसके बाद आ जाते हैं sir BA pro BCom programme. भैया बस आप पास हो जाइए बीकॉम प्रोग्राम के अंदर, अब आप पढ़ाई करिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। 33 परसेंट लाइए और आप पास होके इसको कर सकते हैं। चलिए सर फीस स्ट्रक्चर का मेन मेन चीजें मैं बात कर लूँ जो कि था बच्चों को पूछना था। प्रोस्पेक्टस तो बहुत बड़ा है। अब देखिए ये फीस स्ट्रक्चर की बात करें, मैं दो तीन सब्जेक्ट की बात करूँगा। बीकॉम प्रोग्राम की फीस पाँच हज़ार, पहले पैंतीस सौ रुपये हुआ करता था, अब बढ़ा के थोड़ा पाँच हज़ार कर दिया गया, लेकिन इसमें एग्जामिनेशन फीस इंक्लूड कर दिया। बीकॉम ऑनर्स की फीस पचपन सौ, पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा कर दिए गए हैं। इसके बाद आ जाते हैं हम जो बीएमएस वाले सब्जेक्ट्स हैं, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, इसकी फीस पंद्रह हज़ार दो सौ पूरे साल की फीस है, एग्जाम फीस भी इसमें जुड़ी हुई है। इसके साथ साथ देखें हम तो बैच बीएमएस की बात करें तो इसकी भी पंद्रह हज़ार दो सौ पूरे साल का है, लेकिन हो सकता है इसके अंदर सीट के हिसाब से अलॉटेड हो, धीरे धीरे क्लियरिटी आएगा, उसके अकॉर्डिंग रहेगा। इसमें देखो क्लियरली आप देखोगे ना तो मेंशन कर दिया इन्होंने सर कि ये जो फीस है ना ये आपका सेमेस्टर वन और टू दोनों का है। इसके अंदर अठारह सौ बीस रुपए which also paid at the time of admission adding in the above mention, मतलब इन सभी में आपका ये अठारह अठारह सौ बीस रुपए एडेड है इसमें, तो उसकी चिंता आपको नहीं करनी। यानी पंद्रह हजार दो सौ, जो कि फीस के मामले में अगर मैं बोलूँ हो सकता है कुछ बच्चों के लिए बहुत बड़ी अमाउंट हो और हो सकता है कुछ बच्चों के लिए कोई बड़ी अमाउंट ना हो, लेकिन मैं मानूँगा यही कोर्स करने के लिए बीबीए वगैरह पाँच से छः लाख रुपए एक्सपेंस करते थे अदर यूनिवर्सिटी में, जैसे आईपी हो गया, एमएटी हो गया और भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, जो कि आपको पंद्रह से पचास हज़ार में पूरा करा के दे रही है एक तरीके से, सिर्फ पचास हज़ार, क्योंकि पंद्रह पंद्रह तीन साल जोड़ लो कितने हो गए पचास, पचास हज़ार में आपको पूरा का पूरा करवा के दिया जा रहा है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है एक, जो कि मैं कहूँगा बहुत बच्चे शिफ्टिंग करेंगे। अब बात करते हैं सर यहाँ पे लास्ट डेट की, जो कि कुछ एफएक्यू में बच्चों ने पूछे हुए हैं question. What is the last date of payment? 31 October 2022। Please do not wait for last date. Last date पे सर्वर डाउन हुआ, आपके पैसे रुक गए, कोई दिक्कत, आप फिर आपको एडमिशन भी रुक जाएगा। तो ये थोड़ी सी जानकारी थी, एडमिशन हो गया। अब हर एक BCom के ऊपर, BCom honours के ऊपर, bms के ऊपर, bba के ऊपर एक डिटेल अलग-अलग वीडियो लाऊंगा। एक वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो आप एडमिशन जल्दी से जल्दी ले लीजिए या 2-3 दिन का वेट कर लीजिए, मैं फटाफट बना के ले आऊँगा। साथ के साथ एडमिशन कैसे होगा उसका भी मैं एक वीडियो लेके आऊँगा। Thank you so much, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।